नमस्कार मित्रों, Desai Tuitions में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं 9th standard Maharashtra board new syllabus science का फिफ्टींथ चैप्टर, जिसका नाम है LifeProcessesInLivingOrganisms। आगे बढ़ने से पहले मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भरपूर शेयर कीजिए। कुछ डाउट्स हो तो नीचे कमेंट में पूछिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी मैं अपना नया वीडियो अपलोड करूँ तब आपको तुरंत पता चले। अगर आप मेरे दूसरे videos देखना चाहते हैं तो मैंने उनकी लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में फर्स्ट पिन कमेंट में शेयर किए हैं, वहां जाकर आप मेरे दूसरे videos देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। 15 chapter LifeProcessesInLivingOrganisms। How do the digestive system and respiratory system work? Digestive system और रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसे काम करते हैं ये हमने आठवीं कक्षा में देखा है, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम क्या काम करती है? जो कॉम्प्लेक्स फूड स्टफ हम खाते हैं वो कन्वर्ट करती है सिंपल मॉलिक्यूल्स में, सिंपल कंपाउंड्स में, और वो एब्सॉर्प्शन में काम किया जाता है ब्लड में, ठीक है। ये कैसे होता है? With the help of digestive enzymes. वो सारे सिंपल न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो एब्सॉर्ब किए जाते हैं ब्लड में और हर एक सेल को सप्लाई किए जाते हैं। फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसे काम करती है? लंग्स जो होते हैं वो हवा में से ऑक्सीजन लेते हैं और ब्लड में ट्रांसफर कर देते हैं ऑक्सीजन, और ब्लड में जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो लंग्स में आ जाता है और वो आ, बाहर निकाला जाता है। तो ऐसे ये दो सिस्टम्स काम करते हैं। ये जो ऑक्सीजन एब्सॉर्ब किया जाता है वो हर एक सेल तक ब्लड जो है वो सप्लाई कर देता है। तो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम जो है ये काम करती है। और ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम होते हैं वो ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम द्वारा, यानी हमारे इच्छा के कंट्रोल में जो नहीं होते वो वो काम करने के लिए एक सिस्टम होती है, नर्वस सिस्टम हमारे ब्रेन का एक हिस्सा होता है, उसे कहते हैं ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम, उसके अंडर ये आता है, ठीक है। We have studied how digested food और oxygen inhaled by lungs is transported to every cell of the human body. हमने ये सीखा है पिछले वर्ष कि जो डाइजेस्टेड फूड होता है या रेस्पिरेशन द्वारा जो, जो ऑक्सीजन इनहेल किया जाता है वो हर एक ह्यूमन बॉडी के सेल तक कैसे पहुंचाया जाता है, तो ब्लड द्वारा पहुंचाया जाता है। The farmer also tries to transport the water from wells और dams through a main channel to every plant. जैसे किसान क्या करता है, डैम में से या फिर आ, वेल में से, कुएँ में से जो पानी होता है वो हर एक प्लांट तक पहुंचाता है, वैसे ही हमारे बॉडी में ब्लड करता है काम। The food absorbed by the digestive system is converted into energy. जो डाइजेस्टिव सिस्टम द्वारा फूड एब्सॉर्ब किया जाता है वो फिर सेल में एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। This energy and oxygen are both transported via blood through the body. Actually ये गलत है, energy is not transported via blood but nutrients and oxygen are transported. तो ये ब्लड द्वारा ट्रांसपोर्ट किया जाता है पूरे बॉडी में। Uh, transportation. By the process of transportation, a substance either synthesized or absorbed in one part of the body reaches another. Transportation किसे कहते हैं? एक स्थान पर बॉडी में एक जगह पर बनाया गया या फिर एब्सॉर्ब हुआ पदार्थ दूसरे हर, दूसरे स्थान तक पहुंचाना, इसे कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन। ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स। अभी देखते हैं प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन कैसे काम करता है। Uh, from, uh, why do we eat, uh, fruits and vegetables? Do the plants also need minerals like we do? देखिए, हम फ्रूट्स और वेजिटेबल्स क्यों खाते हैं? ताकि हमें फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में जो मिनरल्स होते हैं, जो विटामिन्स होते हैं, वो मिल सके और हम एक हेल्दी लाइफ जी सके, क्योंकि हमारे बॉडी को वो आवश्यक होते हैं कंपोनेंट्स। और, uh, फाइबर्स भी होते हैं फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में, ठीक है, तो वो भी आवश्यक होते हैं। और ये जो विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं वो प्लांट्स को भी आवश्यक होते हैं मिनरल्स, जैसे नाइट्रोजन हो गया, पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, ठीक है। Uh, from where do the plants get inorganic substances other than carbon dioxide and oxygen? देखिए, ये कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन जो होते हैं वो तो हवा में से प्लांट्स एब्सॉर्ब कर लेते हैं, लेकिन बाकी जो होते हैं जैसे पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, नाइट्रोजन हो गया, ये जो होते हैं वो सॉइल में से रूट्स एब्सॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। Uh, most animals move from place to place but plants do not. देखिए, animals, most of the animals जो होते हैं वो मूव करते हैं, चलते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव करते हैं, लेकिन प्लांट्स ऐसे मूव नहीं करते, आपने देखा होगा प्लांट्स एक स्थान पर ही होते हैं। Uh, there are many dead cells in the plant body. Uh, plant body में बहुत से डेड सेल्स भी होते हैं, बहुत से टिश्यूज जो होते हैं वो डेड सेल्स से बने हुए होते हैं। इसके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन आपको इंट्रोडक्शन टू बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर में है, इसलिए मैंने वो चैप्टर पहले, uh, अपलोड किया है, ठीक है। Uh, they need less energy as compare to animals. तो प्लांट्स तो मूव, मूवमेंट नहीं करते, उसके कारण उन्हें बहुत कम एनर्जी लगती है compare to animals. Plants need inorganic substances like nitrogen, phosphorus, magnesium, manganese, uh, sodium etcetera. ये जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस है, जैसे हमें लगते हैं वैसे प्लांट्स को भी लगते हैं, ठीक है। तो, आ, Soil is the nearest and richest source of these substances. Soil में ये सब्सटेंसेस बहुत ही अच्छी मात्रा में अवेलेबल होते हैं। तो, uh, roots of plants absorb these substances from the soil and transport them. Roots क्या करते हैं, इन सब्सटेंसेस को एब्सॉर्ब कर लेते हैं। Uh, देखिए पानी में most of the substances dissolve होते हैं, तो पानी के साथ साथ ये भी सब्सटेंसेस एब्सॉर्ब करवाए जाते हैं रूट्स द्वारा, ठीक है, और सभी पार्ट्स तक पहुंचाए जाते हैं। There are specific types of tissues to perform this function. ये जो काम करवाने के लिए वाटर और मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक विशेष प्रकार के टिश्यूज होते हैं, उन्हें कहा जाता है जाइलेम, ठीक है। The xylem conducts the water whereas the phloem conducts the food. Xylem क्या करता है, जो वाटर कंडक्ट करता है वो जाइलेम होता है, और जो फूड कंडक्ट करता है प्लांट्स में वो फ्लोएम कहते हैं उसे। All parts of the plants are connected with these conducting tissues. तो प्लांट के सभी हिस्सों में, सभी पार्ट्स में ये कंडक्टिंग टिश्यूज का नेटवर्क फैला हुआ होता है। Use your brain power. Which types of plant tissues are xylem and phloem? किस तरह के प्लांट टिश्यूज है जाइलेम एंड फ्लोएम? तो जाइलेम एंड फ्लोएम जो है उन्हें कहा जाता है कंडक्टिंग कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यूज। इसके बारे में डिटेल्स आपको इंट्रोडक्शन टू बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर में है, तो इसका बस थोड़ा सा मीनिंग मैं बता देता हूँ। कंडक्टिंग टिश्यूज यानी क्या? कंडक्टिंग टिश्यूज यानी जो कंडक्ट करते हैं मटेरियल्स को एक स्थान से दूसरे स्थान में कंडक्ट करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन करते हैं। फिर है कॉम्प्लेक्स टिश्यू। कॉम्प्लेक्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि ऐसे ये टिश्यूज में एक से ज्यादा type, multiple types of cells are present, तो ऐसे टिश्यूज को कॉम्प्लेक्स कहते हैं। फिर परमानेंट कहते हैं क्योंकि इनमें से मोस्ट ऑफ द टिश्यूज जो होते हैं वो उनका डिवीजन रुका हो, रुक जाता है, वो ग्रो कर चुके होते हैं पूरे, ठीक है, और वो परमानेंट रहते हैं प्लांट में जब तक प्लांट मर नहीं जाता, ठीक है। Transportation of water in plants, अभी देखते हैं प्लांट्स में वाटर का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है। Try this. Root pressure. Take a small plant like balsam और tuberose with its roots intact. देखिए एक प्लांट लेना है, बल्सम एक फ्लावर का प्लांट है, फ्लावर्स होते हैं उसमें, और या फिर ट्यूबरोज, ट्यूबरोज यानी निशिगंध या फिर उसे रजनीगंधा भी कहते हैं, जिसके व्हाइट कलर के सुगंधी फ्लावर्स होते हैं, रात में फूल आते हैं उसको, तो वो होता है ट्यूबरोज। तो उसके आ, प्लांट लेने हैं रूट्स के साथ, ठीक है, छोटा प्लांट ले लेना है। Wash and clean its roots, उसके रूट्स को धोकर क्लीन करना है। As shown in the figure 15.1, keep it in the water containing a stain like safranin और इओसिन। क्या करना है, एक बीकर में, एक बर्तन में सैफ्रानिन या इओसिन, ये स्टेन्स है, ये रेड कलर के, पिंकिश रेड कलर के स्टेन्स है, यानी डाई होता है ना, डाई कलर, ठीक है, कलर सॉल्यूशन, तो ये सैफ्रानिन या इओसिन होता है। अगर आपको पास ये नहीं है तो आप इंक भी डाल सकते हैं, पानी में इंक डालकर ये कर सकते हैं। फिर उसमें क्या करना है, उसके रूट्स डुबो कर रखने हैं उस प्लांट के। Observe the stem and veins of the leaves after two to three hours. दो तीन घंटे वैसे ही रखना है और बाद में देखना है तो आपको क्या दिखाई देगा, उसके जो पर्टिकुलरली व्हाइट कलर के फ्लावर्स होते हैं वो इस सॉल्यूशन के कलर में, सैफ्रानिन जो होता है वो रेडिश होता है, तो वो फ्लावर्स भी रेडिश हो जाएँगे, ठीक है। अगर आपने ब्लू इंक डाली हो तो ब्लूइश कलर के हो जाएँगे फ्लावर्स, और वेन्स वगैरह स्टेम थोड़ा कलर रेडिश हो जाएगा, ठीक है। वेन्स टर्न रेड, ये स्टेम है, ये स्टैंड को पकड़ा हुआ है, बीकर में इओसिन सॉल्यूशन है, रूट प्रेशर। अभी देखते हैं। Take a transverse section of the stem of a plant and observe the stain xylem under a compound microscope. Xylem और फ्लोएम का ट्रांसवर्स सेक्शन वाला जो डायग्राम है वो आपको इंट्रोडक्शन टू बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर में है, वो उस वीडियो में आप देख सकते हैं। तो ट्रांसवर्स सेक्शन यानी क्या होता है, जब हम किसी biology में ये दो टर्म्स याद रखिए, ट्रांसवर्स सेक्शन और वर्टिकल सेक्शन, ये दो सेक्शंस होते हैं। देखिए अगर कोई रू, रूट है, ये देखिए रूट को अगर हम हॉरिजॉन्टली कट करते हैं ऐसे, तो उसे कहा जाता है ट्रांसवर्स सेक्शन, ठीक है। और अगर वर्टिकली कट करते हैं तो उसे कहा जाता है वर्टिकल सेक्शन। दो तरह के सेक्शंस होते हैं मुख्यतः, ठीक है। देखिए तो ये माइक्रोस्कोप के नीचे देखने के बाद कैसे दिखाई देता है, स्टेन यानी उनको स्टेन करना पड़ता है। Most of the plant tissues, plant के जो सेल्स होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, उसके कारण उन्हें कंपाउंड माइक्रोस्कोप के नीचे देखना बहुत कठिन जाता है, दिखाई नहीं देते आसान आसानी से। तो उन्हें देखने के लिए उन्हें स्टेन किया जाता है, यानी कलर लगाया जाता है। तो हर एक प्रकार का टिश्यू जो अलग अलग प्रकार के टिश्यू अलग अलग कलर के स्टेन्स को अपने आप पे लगा लेते हैं। तो जाइलेम एक स्टेम लगा लेता है, फ्लोएम अलग तरह का स्टेम लगा, स्टेन लगा लेता है। उसके कारण हमें अलग अलग स्टेन्स के कारण वो अलग अलग टिश्यूज हमें पहचान में आते हैं, ठीक है। आ, उसे कहते हैं स्टेनिंग या फिर डाइंग या colouring. Root cells are in contact with water and minerals in the soil. देखिए ये है, समझ लीजिए ये रूट है, ठीक है, ये रूट है, ये उसके रूट हेयर्स है, ये रूट के हेयर्स है ऊपर, ठीक है, ये रूट है, ये उसके रूट रूटलेट्स है और उसके रूट हेयर्स है, ठीक है। तो ये सॉइल के पार्टिकल्स है, ये सॉइल में पेनेट्रेट किया है ये रूट्स ने, और ये जो है अंदर अंदर उसके कॉर्टेक्स है, यानी जो टिश्यू होते हैं, सेल्स होते हैं रूट के अंदर वो, ठीक है, ये दूसरे टाइप के सेल्स। और ये है जाइलेम, Conducting tissue, water conducting tissue. तो ये है वाटर मॉलिक्यूल्स। तो ये काम कैसे करता है वो देखते हैं। ये रूट्स जो होते हैं वो बहुत डीपली पेनेट्रेट करते हैं जमीन में और वो पानी के कांटेक्ट में ही रहते हैं हमेशा। तो water and minerals enter the cells on the root surface due to differences in concentration. क्या होता है, बाहर पानी ज्यादा होता है, अंदर पानी कम होता है यहाँ पर सेल्स के अंदर। तो क्या होता है, ये पानी अपने आप ये रूट्स एब्सॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। तो इसके कारण ये रूट के सेल्स जो है वो फूल जाते हैं, टर्जिड हो जाते हैं, ठीक है, फूल जाते हैं। और ये जो फूलने के बाद ये आसपास के सेल्स पर अंदर के प्रेशर डालने लगते हैं, धकेलने लगते हैं उनको। उसके कारण, इस प्रेशर के कारण यहाँ से पानी इन सेल्स के अंदर अंदर आता है। फिर इन सेल्स के अंदर आने के बाद ये भी फूल जाते हैं और आसपास पर प्रेशर डालने लगते हैं। फिर इनमें से इससे इस दिस सेल में, इससे इस सेल में ऐसे ट्रांसफर होते होते ये जाइलेम के अंदर आ जाता है, ठीक है। वाटर एंड मिनरल्स, और वाटर के अंदर ही ये मिनरल्स डिसॉल्व होते हैं, तो वाटर के साथ ही ये आ जाते हैं। As a result these cells become turgid, turgid यानी फूल जाते हैं, ठीक है। These turgid cells exert pressure on the adjacent cells, ठीक है। This is called root pressure. इन इस प्रेशर को कहते हैं root pressure. Under the effect of this pressure, water and minerals reach the xylem of the roots and reduce this difference in concentration. They are continuously pushed forward. तो ये क्या होता है, पानी यहाँ पर आ जाता है, फिर यहाँ पर फिर से एब्सॉर्ब कर लेते हैं, फिर यहाँ से एब्सॉर्ब होते होते यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर जो पानी आया हुआ है पहले वो ऊपर जाता है, ठीक है। फिर ये कंटिन्यूअस ऐसे चलता रहता है, ये सेंडिंग चलता रहता है वाटर का, और ये ऊपर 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 धकेलते रहता है पानी को, ठीक है। तो as a result of this continuous movement a water column is form. एक तरह का वाटर कॉलम, एक एक वाटर का कंटिन्यूअस फ्लो बन जाता है, ठीक है, which is continuously pushed ahead. This pressure is sufficient to lift the water up in shrubs, small plants and small trees. तो ये जो छोटे प्लांट्स होते हैं, आ, कम हाइटेड प्लांट्स, उनमें ये ऐसे काम करता है, ठीक है, रूट प्रेशर की टेक्निक से। नेक्स्ट है, बहुत अगर हाइटेड प्लांट है तो उनमें कैसे काम करता है, transpiration pull. Uh, can you recall previously you have performed the activity of observing a branch covered in a plastic bag, what did you observe in that activity? अगर आपने uh, एक किसी प्लांट के एक ब्रांच को, लीव्स वाले ब्रांच को, अगर आपने उसके ऊपर एक प्लास्टिक बैग uh, बाँध दी, तो थोड़ी देर बाद अगर आप देखोगे तो उसके अंदर कुछ बूंदे नजर आएँगे आपको जमा हुई, उसके अंदर कुछ जमा हुआ दिखाई देगा, वेपर या ड्रॉपलेट्स, ठीक है। तो ऐसे क्यों होता है वो बताता हूं मैं आपको।
देखिए, plants give out water in the form of vapour through the stomata on their leaves. देखिए ये जो लीव्स है प्लांट्स के, ये जो लीफ है उसको अगर ट्रांसवर्स सेक्शन यानी हॉरिजॉन्टली कट करके अगर आप माइक्रोस्कोप के नीचे देखोगे तो ये ऐसे दिखाई देंगे। ये है अपर लेयर लीफ का और ये है लोअर लेयर, ठीक है, ये एपिडर्मिस कहते हैं, थिन लेयर, ठीक है। तो ये जो होते हैं ये अंदर के सेल्स है और ये जाइलेम टिश्यू है, कंडक्टिंग, वाटर कंडक्टिंग टिश्यू। तो देखिए यहाँ पर जो होता है लीव्स पर, लीव्स के सरफेस पर ऐसे पोर्स होते हैं, छेद होते हैं छोटे-छोटे, उन्हें कहा जाता है स्टोमेटा, ठीक है, स्टोमेटल ओपनिंग्स। और उन, उन ओपनिंग्स को कंट्रोल करने के लिए, यानी जब चाहे बंद करना हो, जब चाहे खोलना हो या फिर छोटा या बड़ा करना हो, तो उनके आसपास मुंह पर सेल्स होते हैं उनके, उन्हें कहा जाता है गार्ड सेल्स। वो चालू या बंद करने का काम करते हैं, ठीक है। तो two cells called guard cells are present around the stomata. These cells control the opening and closing of stomata. ये जो गार्ड सेल्स होते हैं वो ओपनिंग और क्लोजिंग स्टोमेटा का कंट्रोल करते हैं। आ, ये प्ला-, ये स्टोमेटा द्वारा क्या किया जाता है, इन छेदों द्वारा प्लांट्स के लीव्स क्या करते हैं, इवेपोरेशन करके, आ, यानी बाहरी जो हीट होती है उनके कारण इवेपोरेशन होके यहाँ से पानी बाहर चला जाता है लीव्स में से। देखिए ये एरोस जो दिखाई दे रहे हैं वो प्ला-, पानी, आ, जो है पानी के एरोस है, ठीक है, बाहर, आ, वाटर वेपर के फॉर्म में वाटर लॉस हो रहा है। Transpiration occurs through these stomata. Water is released into, into the atmosphere by leaves through the process of evaporation. तो हवा में ये वाटर रिलीज किया जाता है बाय इवेपोरेशन, ठीक है, भाप के रूप में, स्टीम के रूप में। As a result, water level in the epidermal layer of leaf decreases. तो इसके कारण क्या होता है, यहाँ पर इन सेल्स में पानी की मात्रा कम हो जाती है वाटर लॉस के कारण, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है, ट्रांसपे-, uh, water is brought, as a result water level, uh, in the epidermal layer of the leaf decreases. Water is brought up to the leaves through the xylem so as to compensate the lost water. तो क्या होता है, यहाँ पर पानी कम हो जाता है तो ये पानी अपने आप आगे सरकता है, ठीक है। आपको पता है, मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ। अगर आपने एक कॉटन का कपड़ा लेना है, ठीक है, कॉटन का रुमाल हो या कुछ भी हो, तो उसका एक रोल बनाना है, रोल करना है पूरा, जैसे हम बाती बनाते हैं ना, दिव्याची वात जैसी बनाओ तो वैसे करना है। और वो क्या करना है, उसका एक एंड, अ, पानी में, अ, डुबो कर रखना है, बर्तन में पानी लेना और उसमें डुबो कर रखना है, और दूसरा एंड निकाल कर दूसरे बर्तन में निकाल कर रखना है। तो अगर आप देखोगे तो वो अपने आप पानी, अ, थोड़ी देर बाद बूंद बूंद करके निकल आएगा दूसरे बर्तन में।
तो ऐसे ही ये होता है। देखिए क्या होता है, ये लीव्स जो होते हैं वो ऊपर की दिशा में होते हैं ऑफ कोर्स जनरली। तो ये लीव्स क्या करते हैं, वो लीव्स में से, ये स्टोमेटा में से वाटर लॉस होते रहता है, इवेपोरेशन में से वाटर चलते रह, जाते रहता है बाहर। तो यहाँ वाटर कमी होने, कम होने के कारण ये, अ, जो, अ, रूट्स द्वारा भेजा गया पानी है वो यहाँ पर एब्सॉर्ब किया जाता है इन सेल्स द्वारा। तो ऐसे क्या होता है, अपवर्ड फ्लो बन जाता है वाटर का, यहाँ से लॉस होते रहता है, यहाँ से एब्सॉर्प्शन होते रहता है और वो ऊपर, नीचे से ऊपर की तरफ, नीचे से ऊपर की तरफ बहते रहता है पानी, ठीक है, ऐसे होता है। Transpiration helps in absorption of water and minerals and distribution to all plants, all parts of the plant, whereas root pressure performs the important role of pushing the water up during the night time. तो क्या होता है, ये जो transpiration प्रोसेस है ये मुख्यतः दिन के समय होती है। दिन के समय तो सूर्य प्रकाश होता है, उसके कारण इवेपोरेशन रेट ज्यादा होता है, ठीक है। इवेपोरेशन ज्यादा होने के कारण ये पानी ब-, आगे ऊपर की तरफ बढ़ते रहता है। लेकिन रात के समय तो सूर्य नहीं होता, तो उस समय रूट प्रेशर यानी इस मैकेनिज्म से काम चलता है, यहाँ पर जो बताया है वो, ठीक है। और जाइलेम जो होते हैं, आप हमेशा याद रखिए, जाइलेम जो होते हैं वाटर कंडक्टिंग टिश्यू, वो यूनिडायरेक्शनल फ्लो करवाते हैं वाटर का, यानी केवल नीचे से ऊपर की तरफ, ओनली टुवर्ड्स अपवर्ड डायरेक्शन, ठीक है, जाइलेम करती है ट्रांसपोर्टेशन। और फ्लोएम जो होता है फूड ट्रांसपोर्ट करने वाले टिश्यूज, वो, आ, मल्टी डायरेक्शनल होते हैं, यानी ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, साइड में, आ, ठीक है, ऐसे। देखिए, do you know the oak tree releases about one lakh fifty one thousand liters of water into the air by the process of transpiration in 1 year, whereas a maize crop in an area of 1 acre gives out about 11,400 to 15,100 liters of water per day. यानी देखिए, अ, एक ओक का झा-, अ, पेड़ लोगे आप तो वो एक वर्ष में, एक साल में transpiration में, अ, 1.5 लाख लीटर पानी ट्रांसपोर्ट करता है, इतना ज्यादा। और अगर आप मेज क्रॉप लोगे, मक्के का खेत लोगे एक एकड़ में, तो उस एक, एक एकड़ में जितने मक्के के प्लांट्स होंगे वो एक दिन में 11.5 से 15,000 लीटर पानी ट्रांसप-, ट्रांसपायर, transpiration करते हैं। अभी देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड कैसे होता है। Transportation of food and other substances in plants. Uh, the food produced in leaves is transported to each cell in the plant body. Plant body में देखिए लीव्स में फूड बनता है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस का कौन, काम कौन करता है, लीव्स करते हैं, ठीक है। तो लीव्स में जो फूड बना हुआ है वो हर एक सेल तक पहुंचाना आवश्यक होता है, ठीक है।
Excess food except amino acids is stored in roots, fruits and seeds. जो एक्सेस फूड होता है, जो ज़्यादा फूड बनाया गया है, वो रूट्स में स्टोर किया जाता है, फ्रूट्स में स्टोर किया जाता है, ठीक है, और सीड्स में स्टोर किया जाता है। This process is called translocation of materials. इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, जैसे ऊपर वाला पानी के, इसको क्या कहते थे, transpiration. वैसे ही आ, ये जो होता है फूड मटेरियल के ट्रांसपोर्ट को कहते हैं translocation of materials. It is carried out in both the upward and downward direction by the phloem. ये दोनों दिशाओं में करवाया जाता है, ठीक है, ऊपर और नीचे। जैसे जाइलेम केवल ऊपर की दिशा में वाटर कंडक्ट कर रहा था, क्योंकि वाटर तो नीचे से ही आने वाला है ना, रूट्स में से ही वाटर आने वाला है, तो वह वो बस ऊपर की दिशा में फ्लो करते रहता है। उसे लीव्स में से तो वाटर एब्सॉर्ब होकर रूट्स की तरफ भेजने की जरूरत नहीं है, तो नीचे की तरफ फ्लो करवाने की कोई जरूरत ही नहीं है। तो जाइलेम ओनली यूनिडायरेक्शनल फ्लो, लेकिन फ्लोएम जो है वो मल्टी डायरेक्शनल होता है, ठीक है। It is carried out in both upward and direct up, downward direction of the by the phloem. Uh, translocation of materials is not a simple physical process, it requires energy. These energies are obtained from ATP. देखिए translocation of material यानी फूड मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट करने के लिए ये क्या, जैसे uh, ये था transpiration without applying any energy, किसी भी कोई भी एनर्जी खर्च किए बिना ये काम हो रहा था अपने आप एक तरीके से ऑटोमेटिकली। लेकिन फूड मटेरियल जो है ऐसा नहीं होता, ऐसा ट्रांसपोर्ट नहीं होता। उसके फूड मटेरियल्स के ट्रांसपोर्टेशन के लिए एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, एनर्जी लगानी पड़ती है। तो ये energy ATP molecules, adenosine triphosphate molecules से आती है। Whenever food materials like sucrose is transported towards a part of a plant via the phloem with the help of ATP, the water concentration decreases in that plant. As a result, water enters the cell by the process of diffusion. देखिए क्या होता है, आपने अगर, अगर आपने ये देखा इंट्रोडक्शन टू बायोटेक्नोलॉजी, उसमें आपको पता चलेगा कि फ्लोएम जो होता है वो मुख्यतः दो मुख्यतः दो प्रकार के सेल्स से बनता है। एक है सीव ट्यूब्स और दूसरा है कंपेनियन सेल्स। ये सीव ट्यूब्स ऐसे होते हैं ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, और उनके साथ कंपेनियन सेल्स होते हैं। सीव ट्यूब्स जो होते हैं वो हॉलो होते हैं, उनमें कोई न्यूक्लियस नहीं होता, लेकिन कंपेनियन सेल्स में ये न्यूक्लियस है। और सीव ट्यूब्स के सेल्स के दो सेल्स के बीच में ऐसा ऐसा पोरस स्ट्रक्चर होता है, छेदों छेद वाला स्ट्रक्चर होता है, जैसे छलनी होती है ना, चालनी, छलनी यानी सीव कहते हैं। तो ऐसे सीव ट्यूब्स के दो सीव ट्यूब्स के बीच ऐसा छलनी वाला स्ट्रक्चर होता है। तो देखिए यहाँ पर समझ लीजिए फूड प्रोड्यूस हो रहा है। फूड किस फॉर्म में होता है? मोस्टली ग्लूकोज या सुक्रोज फॉर्म में होता है। तो ये क्या होता है, इन सेल्स द्वारा एब्सॉर्ब किया जाता है। जब ये सेल्स एब्सॉर्ब कर लेती है तब इनमें शुगर का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है। जब शुगर का शुगर का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है, आपको आठवीं कक्षा में था cell and cell organelle chapter में डिफ्यूजन क्या होता है, ऑस्मोसिस क्या होता है, तो वो अगर आपको चाहे तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो डिफ्यूजन क्या होता है, यानी अगर यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड हो जाती है, शुगर का कॉन्सेंट्रेशन बहुत बढ़ जाता है, तो ये सेल के अंदर क्या होने लगता है, वाटर इनफ्लो करने लगता है, वाटर अंदर की तरफ बहकर आने लगता है। फिर ये वाटर बहकर आने के बाद क्या होता है, ये सेल टर्जिड हो जाती है। फिर ये प्रेशर धकेलने लगती है आजू आजू बाजू के सेल्स पर। फिर ये ये प्रेशर के कारण यहाँ से इस आ, सेल में सीव ट्यूब्स में मटेरियल ट्रांसपोर्ट हो जाता है। फिर ये आ, फूल जाती है, ठीक है, टर्जिड हो जाती है, और फिर यहाँ पर भी वाटर एब्सॉर्ब हो जाता है। यहाँ पर वाटर कम है तो ऑस्मोसिस द्वारा यहाँ से पानी यहाँ पर भेजा जाता है, ठीक है, चला जाता है और फूड भी चला जाता है। ऐसे ये ट्रांसपोर्टेशन होता है, ठीक है। Uh, as a result, water enters the cell by the process of diffusion. The pressure on the cell wall increases due to increase in cellular contents. तो सेल के अंदर मटेरियल बढ़ जाने के कारण सेल वॉल पर प्रेशर बढ़ जाता है। Due to the increased pressure, food is pushed into the neighboring cells uh, where the pressure is low. तो यहाँ पर यहाँ प्रेशर बढ़ जाता है और यहाँ पर प्रेशर कम है, इसके कारण यहाँ से यहाँ फूड ट्रांसपोर्ट हो जाता है, ठीक है, धकेला जाता है food. This process helps the phloem to transport the materials as per the need of the plant. तो इस प्रोसेस से जहां पर आवश्यकता है वहां पर फूड मटेरियल को ट्रांसपोर्ट किया जाता है प्लांट द्वारा। During flowering season, the sugar stored in roots or stem is transported towards the floral buds uh, to make them open and blossom. देखिए, जब फ्लावरिंग सीजन होता है, फूलों का सीजन uh, होता है किसी प्लांट का, तब रूट्स में या स्टेम में स्टोर किया हुआ फूड जो होता है शुगर के फॉर्म में, वो ट्रांसपोर्ट किया जाता है फ्लोरल बड्स, कलियों की तरफ, और ताकि वो फू, फूल कर आ, अच्छे फूल बने उनसे, ठीक है। अभी देखते हैं excretion. At least a small quantity of garbage or waste is produced every day in each house. What will happen if you keep this garbage for many days in your house? अगर आप अपने ही घर के अंदर जो कचरा जमा हो रहा है वो बाहर फेंकेंगे ही नहीं, जो महानगर पालिका की गाड़ी आती है उसमें अगर आप फेंकेंगे ही नहीं तो क्या हो जाएगा, बहुत दिन तक वैसे रखोगे तो आपके घर में बहुत कचरा हो जाएगा और आपको रहना कठिन हो जाएगा, घर के अंदर अनकंफर्टेबल हो जाएगा। तो ऐसे ही हमारे बॉडी का या प्लांट्स का भी होता है, उनको भी रेगुलरली जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं उनके बॉडी में बनते हैं, चाहे वो हमारे ह्यूमन बॉडी में हो या प्लांट बॉडी में हो या एनिमल बॉडी में हो, वो हमें रेगुलर तौर पर बाहर की तरफ डालने पड़ते हैं, बाहर फेंकने पड़ते हैं। Many harmful and waste substances like urea, uric acid, ammonia etcetera are produced in living organism. जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं जैसे ह्यूमन बींग्स हो, एनिमल्स वगैरह हो, उनमें कई सारे हार्मफुल जो हमारे बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं वेस्ट प्रोडक्ट्स बनते हैं, जैसे यूरिया हो, यूरिक एसिड हो, अमोनिया वगैरह। If these substances accumulate in the body or are retained in the body for long, it can lead to serious harm or even death. अगर ये लंबे समय तक और बड़ी मात्रा में रखे जाए बॉडी में तो वो हमारे बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं, इवन डेथ भी हो सकती है उसके कारण, पॉइजनस होते हैं। Hence it is necessary to remove such harmful and waste substances from the body. इसके कारण जो हमारे बॉडी में वेस्ट प्रोडक्ट्स बनते हैं उनको रेगुलरली बाहर डालना आवश्यक होता है, चाहे वो प्लांट्स हो, एनिमल्स हो, ह्यूमन बींग्स हो, कोई हो। Different organisms have different methods of doing this. अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में अलग अलग पद्धति से एक्सक्रीशन किया जाता है, इसको कहते हैं एक्सक्रीशन, ठीक है। हार्मफुल वेस्ट और मटेरियल्स जो बने हैं बॉडी में उनको बाहर डालना, उसे कहते हैं एक्सक्रीशन। रिमूवल ऑफ वेस्ट और harmful substances from the body is called excretion, ठीक है, यह है definition. In unicellular organisms, waste materials are directly eliminated across the cell surface, whereas the process of excretion in multicellular organisms is complex. Unicellular organisms हो, जैसे अमीबा हो गया वगैरह, तो उनमें तो बहुत आसानी से हो जाता है क्योंकि सर्फ जो सेल के अंदर वेस्ट मटेरियल्स प्रोड्यूस होते हैं वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बाहर डाले जाते हैं, ठीक है, सरफेस पर लाए जाते हैं और बाहर डाले जाते हैं। लेकिन मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, जैसे बड़े प्लांट्स हो गए या एनिमल्स हो गए हमारे जैसे, उनमें ये प्रोसेस काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। Always remember, retention of unwanted and harmful substances in the body is dangerous. Hence, just as the process of excretion occurs in living organisms, similarly, proper disposal of the garbage produced in our locality and home is also necessary. This will help you lead a healthy life. जैसे हमारे बॉडी में हार्मफुल सब्सटेंसेस को होल्ड करके रखना, उनको रख ऐसे ही रखना, जमा करना हार्मफुल होता है, वैसे ही हमारे घर में या हमारे एरिया में, हमारे आ, गली में कचरा जमा करना हमारे लिए ही हानिकारक है, ठीक है। तो हमें इसका प्रॉपर डिस्पोजल करना चाहिए, आ, कचरे की गाड़ी में डालना चाहिए। हमारे एरिया में भी गंदगी नहीं करनी, कहीं पर भी, हमारे शहर में नहीं, हमारे देश में नहीं, ठीक है, स्वच्छ भारत करना है। Excretion in plants.
Why does this happen? ये क्यों होता है? Leaves of plants fall off in a particular season. Fruits, flowers fall off after a certain period of time. Substances like resin, gum, etc. are given out of plant body. देखिए ये क्यों होता है? कुछ सीजन्स में प्लांट के लीव जो है पूरे पत्ते झड़ जाते हैं, या फिर फ्रूट्स या फ्लावर्स जो होते हैं वो भी झड़ जाते हैं थोड़े पीरियड के बाद, या कुछ प्लांट्स जो होते हैं, कुछ ट्रीज जो होते हैं वो उनके बार्क में से यानी उनके स्टेम के आउटर कवरिंग में से रेजिन या गम निकलता है। आपने डिंक पता होगा ना, डिंक के लड्डू खाए होंगे, गोंद के लड्डू, तो वो जो होते हैं वो प्लांट्स द्वारा बाहर डाला जाता है। तो ये जो होता है लीव्स में, फ्रूट्स, फ्लावर्स में ये वेस्ट प्रोडक्ट्स स्टोर होते हैं कई बार, और वो जब ऑफ सीजन होता है, उनका पतझड़ का सीजन होता है, तब वो झड़ जाते हैं। इसके द्वारा वो वेस्ट प्रोडक्ट्स बाहर डाले जाते हैं और फिर स्प्रिंग के सीजन में नए पत्ते आ जाते हैं फ्रेश। वैसे ही रेजिन गम जैसे होता है, गोंद वगैरह, डिंक, वो भी प्लांट में से निकल के आता है क्योंकि वो उनके लिए, प्लांट्स के लिए वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है। Excretion is a simple, uh, simpler process in plants than in animals. Plants में तो बहुत आसानी से एक्सक्रीशन होता है compared to animals. There is no special organ or system for excretion in plants. Plants में कोई विशेष एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं डेवलप हुई होती है। Uh, उनमें gaseous substances are given out by diffusion. Leaves के स्टोमेटा द्वारा भी गैसेस एक्सचेंज होता है, gases are given out, uh, diffusion द्वारा, ठीक है। Most of the waste substances of plants are stored in vacuoles of leaf cells and the flowers, fruits and the bark of the stem. जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं वो प्लांट्स के बार्क जो होती है यानी स्टेम पर जो आउटर लेयर जो होता है कवरिंग, उन्हें कहते हैं बार्क, जो छाल होती है पेड़ों की, साल ज्याला म्हणतात, उसमें वो स्टोर किया जाता है, या फिर पत्तों में हो या फ्रूट्स में हो या आ, क्या कहते हैं उसे, उन फ्लावर्स में हो, उनके वैक्यूल्स में, उन सेल्स के वैक्यूल्स में वो स्टोर किया जाता है। After some time these parts fall off, कुछ समय बाद वो पार्ट सारे झड़ जाते हैं पेड़ से। Some other waste materials are stored in old and worn xylem in the form of resin and gum. कुछ मटेरियल्स, वेस्ट मटेरियल्स जो होते हैं वो क्या किए जाते हैं, वो रेजिन या गम, रेजिन यानी कुछ इन्फ्लेमेबल या फिर सेंट वाले, कुछ चंदन में से सुगंध आता है ना, वैसे कुछ होते हैं, या फिर गम यानी गोंद, डिंक जिसे हो, जैसे जिसे कहते हैं, तो वो जाइलेम के आसपास स्टोर किए जाते हैं। Some waste materials are also given out through roots in the surrounding soil, और रूट्स में से भी कुछ मटेरियल्स को बाहर छोड़ा जाता है। देखिए ये गोंद है निकल रहा है, ये बार्क है, बार्क में स्टोर, ये बार्क छाल जो है वो निकल जाती है बाद में, फिर ये गोंद जो है वो निकल रहा है यहाँ से, तो ये वेस्ट प्रोडक्ट्स है, ठीक है, ऐसे।
Observe and find out. Observe your mother while she cuts elephant's foot, Amorphophallus और अरम लीव्स। अरम लीव्स यानी हिंदी में उसे, सॉरी मराठी में उसे कहते हैं अळू, ज्याला म्हणतात अळू, आपको पता होगा, ठीक है। आ, तो वो होता है उसके अगर आप आ, वो जो स्टेम होता है वो कट करोगे या फिर लीव्स कट करोगे तो क्या होता है, यू वो जब कट करते हैं आपकी माँ, तब your hands may also begin to itch if you try to cut those leaves. Why does this happen? अगर आप उसके पत्ते काटोगे, बहुत उसके पत्तों को हैंडल करोगे तो उसमें से एक स्टिकी मटेरियल निकलता है, और अगर आप उसके वड़े या भजे जो भी होता है वो खाओगे तो आपके गले में भी ईचिंग होता है, यानी खुजली जैसा होता है गले में। तो why does this happen? Try to find out. Ask your mother what she does to prevent the itching. तो क्या किया जाता है, in some plants waste materials are present in the form of crystals of calcium oxalate. तो ये क्यों होती है खुजली पता है क्या? क्योंकि ये आ, उसमें क्रिस्टल्स होते हैं, कैल्शियम ऑक्सैलेट के क्रिस्टल्स होते हैं। वो क्रिस्टल्स शार्प होते हैं काफी, नीडल लाइक। तो वो नीडल लाइक हमें चुभने लगते हैं, हाथों में हो या गले में जब खाते हैं हम तब। They are called raphides. As they are needle shaped they prickle and cause irritation of skin. ठीक है, तो ये उनके अंदर वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं। Some waste materials of plants are useful to humans, for example gum, resin, latex of rubber etcetera. कुछ जो होते हैं वेस्ट मटेरियल्स ह्यूमन बींग्स के लिए हमारे लिए काम के होते हैं, जैसे गम हो गया, ठीक है, डिंक, गोंद, लैटेक्स यानी अगर आपने कोई पत्ता तोड़ के देखा होगा कोई प्लांट्स को तो उसमें से दूध, व्हाइट कलर का दूध निकलता है ना, तो उसे कहते हैं लैटेक्स। उसकी मदद से रबर का प्रोडक्शन किया जाता है, रबर प्लांट्स जो होते हैं उसमें से रबर बनाया जाता है, ठीक है। तो ये सारे प्रोडक्ट्स हमारे लिए काम के होते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में यहीं तक मित्रों। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भरपूर शेयर कीजिए। कुछ डाउट्स हो तो नीचे कमेंट में पूछिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे दूसरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैंने उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में फर्स्ट पिन कमेंट में शेयर की है। धन्यवाद मित्रों, आपका दिन शुभ जाए।